हाय फ्रेंड्स, मैं आज आपको इधर कोथिम्बीर का वड़ी बना के बता रही हूँ। बहुत ही क्रिस्पी वाला kothimbir vadi आज आपको शेयर कर रही हूँ। फ्रेंड्स, इस वीडियो को आप पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ऐसे ही बाजू वाला बेल आइकन को प्रेस करिए। आइए फ्रेंड्स, कैसा बनाना करके मैं आज आपको सिंपल सा रेसिपी में बता देती हूँ। एक टेबल स्पून इतना जीरा, ड्राई धनिया को डेढ़ टेबल स्पून इतना मैं ऐड कर रही हूँ। इसको मोटा मोटा सा पीस लीजिए फ्रेंड्स। देखिए इस तरह सा kothimbir vadi के अंदर इस तरह से डालने से बहुत ही अच्छा फ्लेवर भी आता है, खाने के लिए भी tasty लगता है। देखिए इस तरह सा। फ्रेंड्स, मैं इसके बाद एक बैटर को रेडी करना है। एक कप इतना बेसन को डाल रही हूँ। इसके बाद मैं इधर तीन से चार टेबलस्पून इतना कॉर्नफ्लोर आटा, इसके बाद आधा कप इतना दही को ऐड करना है। टेस्ट के अनुसार नमक को ऐड कर लीजिए। इसके बाद थोड़ा सा ब्लैक सॉल्ट को भी ऐड करना है फ्रेंड्स। अदरक और लहसुन का हरी मिर्ची का पेस्ट को एक टेबलस्पून इतना ऐड कर रही हूँ। एक कप इतना बेसन को हम दो कप इतना पानी को ऐड करना है। मैं इधर पहले ही एक कप को ऐड करी हूँ। अभी मैं और एक कप पानी को ऐड कर रही हूँ फ्रेंड्स। देखिए एक कप इतना बेसन को मैं इधर दो कप इतना पानी को ऐड कर रही हूँ। फ्रेंड्स, आपकी टेस्ट के अनुसार आप मिर्ची ऐड कर सकते हैं। इसके बाद मैं इधर एक पैन गर्म करने के लिए रखी थी पहले ही। दो टेबलस्पून इतना ऑयल के अंदर आधा टेबलस्पून इतना राई, इसके बाद पहले ही कूट कर रखा हुआ मसाले को भी ऐड करना है। अभी हमें अच्छे से इसको फ्राई करना है फ्रेंड्स। एक टेबलस्पून इतना वाइट तिल, थोड़ा सा हल्दी को ऐड करके अच्छा सा फ्राई कर लीजिए। इसके बाद मैं इधर पहले ही बना के रखा हुआ बैटर को ऐड करेंगे। देखिए मैं अब इसके अंदर बैटर को ऐड करके अच्छा सा मिक्स कर लेना है। फ्रेंड्स, गैस को कभी भी लो फ्लेम पर ही रखिए। अच्छा सा मिक्स करते जाइए फ्रेंड्स, वो अच्छे से घट होते जाता है। देखिए अच्छे से मिक्स कर लीजिए। हम इसको पहले ही kothimbir ऐड करें तो kothimbir सब भी अच्छा नहीं लगेगा, खाने के अंदर फ्लेवर भी अच्छा नहीं आता है फ्रेंड्स। अभी थोड़ा सा घट होने के बाद एक कप इतना kothimbir को ऐड कर लीजिए। देखिए इस तरह से हम ऊपर से डालने से kothimbir देखने को भी बहुत ही अच्छा लगता है हमारा kothimbir vadi, फिर खाने के लिए भी इतना ही tasty होता है। अच्छा से मिक्स कर लीजिए फ्रेंड्स। एक पाँच मिनट के लिए अच्छा सा हम कुक करें तो बस अच्छा सा कुक हो जाता है। देखिए इस तरह होने के बाद हम इसको अब एक प्लेट के अंदर सर्व करना है। मैं इधर एक प्लेट को ली हूँ। एक टेबलस्पून इतना ऑयल को ऐड करके अच्छा सा ऑयल को इसके अंदर स्प्रेड कर रही हूँ। इसके बाद kothimbir vadi का बैटर को डाल देना है। देखिए वो ठंडा होते ही घट हो जाता है फ्रेंड्स, जल्दी से डाल दीजिए। डालकर एक मिनट के लिए हम इसको छोड़ देना है, ज़्यादा मत छोड़िए, एक मिनट के लिए छोड़ देना है।
देखिए, मैं इधर थोड़ा सा हाथ को ऑयल लगाकर अच्छा सा हाथ से ही स्प्रेड कर रही हूँ। आप ऐसा भी रोटी के साथ, चपाती के साथ भी खा सकते हैं, बहुत ही tasty लगता है। देखिए, मैं अब अच्छा सा स्प्रेड करके एक मिनट के लिए इसको छोड़ दी थी। एक मिनट के बाद मैं आपको बता रही हूँ। देखिए, प्लेट से कितना अच्छा हमारा इधर सेपरेट हो रहा है kothimbir vadi। फ्रेंड्स, आपको किस तरीके से चाहिए इस तरीके से आप kothimbir vadi को कट कर ले सकते हैं। मैं इधर छोटे-छोटे पीसेस में कट कर रही हूँ। मैं इस तरह से कट करके इसके बाद मैं इधर ब्रेड पाउडर को ली हूँ, ब्रेड की पाउडर को। देखिए कितना अच्छा हमारा kothimbir vadi भी रेडी हो गया है। आप ऐसे भी खा सकते हैं फ्रेंड्स। अब मैं इधर ब्रेड पाउडर के अंदर इसके अंदर डिप कर रही हूँ, इसलिए मैं इधर एक मिनट के लिए छोड़ा था। आप चाहे तो ब्रेड पाउडर लगा सकते हैं, नहीं तो बिना पाउडर के भी कर सकते हैं। इस तरह से ब्रेड पाउडर लगाने से बहुत ही क्रिस्पी बनता है। हम दो घंटे के लिए, तीन घंटे के लिए रखे तो भी बहुत ही क्रिस्पी रहता है फ्रेंड्स। इसलिए मैं इधर ब्रेड पाउडर को ऐड करी हूँ। इसके बाद एक एक करके तेल के अंदर डिप कर रही हूँ। फ्रेंड्स, गैस को कभी भी स्लिम पर रखकर ही तेल को गर्म करने के लिए छोड़ना है। मैं इधर थोड़ा सा kothimbir vadi को एक बॉक्स के अंदर, कंटेनर बॉक्स के अंदर डालकर फ्रिज के अंदर रख रही हूँ, क्योंकि हमको कब चाहिए हम इस तरह से डीप फ्राई कर को भी खा सकते हैं। इसलिए देखिए मैं इधर थोड़ा सा kothimbir vadi को डीप फ्राई कर को भी बता रही हूँ। गोल्डन कलर आने तक तो हम इसको फ्राई करना है फ्रेंड्स। आपको इसके साथ ग्रीन चटनी और टमाटो केचप रहे तो बस बहुत ही tasty लगता है kothimbir vadi। फ्रेंड्स, इस तरह से आप भी घर पर ज़रूर बनाइए। कैसा हुआ करके मुझे कमेंट बॉक्स पर ज़रूर लिखिए फ्रेंड्स। इस वीडियो के अंदर कुछ गलतियां भी रहे तो मुझे प्लीज़ कमेंट के अंदर बता दीजिए, मैं इस गलती को सुधारने कर लेती हूँ। अगली वीडियो के अंदर आप कैसा चाहते हैं ना, इसी तरीके से मैं वीडियो आपको अपलोड करती हूँ फ्रेंड्स। देखिए अच्छा सा गोल्डन कलर आया है हमारा kothimbir vadi। अभी मैं इसको एक प्लेट के अंदर सर्व कर रही हूँ। देखिए कितना अच्छा कलर दिख रहा है ना। बाकी बचा हुआ kothimbir vadi को मैं इधर एक बॉक्स के अंदर रखकर फ्रिज के अंदर स्टोर कर रही हूँ। हम कब चाहिए कब खा सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, कितना अच्छा क्रिस्पी kothimbir vadi आपको मैं ये शेयर करी हूँ। इस वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और शेयर करो। ऐसे ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you friends.